दोस्तों, kitchen secrets में आज की रेसिपी है crispy चीज़ी पॉकेट्स। इन्हें हम ब्रेड की मदद से बनाएँगे और ये दिखने में तो अच्छे लग ही रहे हैं, साथ में खाने में सुपर टेस्टी लगेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको चाहिए दो मीडियम आकार के उबले हुए आलू। इन्हें मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो हाथों की मदद से भी मैश कर सकते हैं। ये इस तरह की रेसिपी है फ्रेंड्स जो झटपट तैयार हो जाती है और टेस्टी भी बहुत अच्छी लगती है। तो आलू हमने ग्रेट कर लिए हैं और अब प्रोसेस चीज़ के आपको दो क्यूब्स चाहिएंगे, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इन्हें भी ग्रेट कर लीजिए ताकि इवनली ये इसको मिक्स कर पाएँ हम सभी पूरे सामान में। तो इस तरह से हमारी एक तरह से चीज़ी मिक्सचर तैयार हो जाएगा। चीज़ डालने से इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाएगा। और अब मैं इसमें यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कुछ स्वीट कॉर्न्स। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच स्वीट कॉर्न्स लिए हैं, जो अमेरिकन कॉर्न्स होते हैं, जो उबले हुए पहले से होते हैं, फ्रोज़न होते हैं ये, और ये आसानी से मार्केट में अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे वन एंड हाफ स्पून नमक ऐड कर रही हूँ और एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ और एक बड़ा चम्मच ही मैं यहाँ पे ऑरिगेनो। तो ओरिगेनो जो होते हैं मिक्स्ड हर्ब्स होते हैं, इनसे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो कुल मिला के हमारा जो मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है, जो बेस जिसको हम बनाने जा रहे हैं उसके लिए बेस तैयार हो चुका है। तो इसे हम साइड में रख देंगे और अब बना लेते हैं स्लरी। तो स्लरी बनाने के लिए वही तरीका पुराना, मैं दो बड़े चम्मच मैदा के और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर के। तो इक्वली दोनों चीज़ें मिला के अब इसमें पानी उतना ही डालना है कि आराम से इसकी रिबन वाली कंसिस्टेंसी वाली स्लरी तैयार हो जाए। मतलब ना तो हमें इसे ज़्यादा थिक रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। तो इस तरह का बैटर हो जाएगा तैयार। तो इस स्लरी का पर्पज़ आपको पता ही होगा, इसमें हमें डिप करेंगे और डिप करने के बाद में हम ब्रेड क्रम्स में रोल ओवर करेंगे। तो वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं चाहिए। पतला अगर होगा तो क्या होगा कि जो पॉकेट्स जो हम बनाने जा रहे हैं वो उस पर जो भी मिक्सचर है वो कैच नहीं कर पाएगा, उसे पकड़ नहीं पाएगा, वो होल्ड नहीं कर पाएगा। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, ध्यान से देख लीजिए। और अब हमें एक ब्रेड स्लाइस लेनी है और इसके ऊपर हम डाल देते हैं कुछ डाइस किए हुए मोज़रेला चीज़। फ्रेंड्स, ये भी मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है मोज़रेला चीज़, तो डाइस की हुई मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो इवनली पूरे ब्रेड के ऊपर हम इसे स्प्रेड कर देंगे। और अब मिक्सचर जो है, जो हमने तैयार किया अभी अभी, उसे भी हम हाथों की मदद से अच्छी तरह से चिपका देंगे ताकि डिप करते वक्त कोई भी मिक्सचर इधर उधर जाए ही नहीं। तो थोड़ा सा हम हाथों की मदद से प्रेस कर करके इसको अच्छी तरह से पूरे ब्रेड पे इसको स्प्रेड कर देंगे, इवनली लगा देंगे इसे।
अब एक शार्प नाइफ़ की मदद से हम इसे चार टुकड़ों में डिवाइड कर देंगे तो छोटे छोटे आपके पॉकेट्स तैयार हो जाएँगे इस तरह से। और अब जो हमने स्लरी तैयार की है, आप चाहें तो इसमें पूरी तरह से डिप करके भी निकाल सकते हैं और चाहें तो इस तरह से चम्मच की मदद से इसे स्प्रेड कर सकते हैं। कुल मिला के पर्पज़ ये है कि हमारी कोटिंग हो जानी चाहिए अच्छी तरह से। कोटिंग होगी तो ही वो किसी भी मिक्सचर को होल्ड कर पाएगी। तो एक तरह से हमने जो भी बैटर हमने लगाया है इसके ऊपर, वो एक तरह से सिक्योर हो गया है इस कोटिंग की मदद से। और अब ये जो ब्रेड क्रम्स हैं, ब्रेड क्रम्स मैंने तुरंत तैयार किया है। दो ब्रेड मैंने ली और इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है, तो ब्रेड क्रम्स तैयार हो गए। तो इस तरह से दो ब्रेड में आपका काफ़ी काम हो जाएगा। आपने इस तरह से इवनली स्प्रेड किया और दूसरा ब्रेड भी इसी तरह से देख लीजिए डिप किया और इसे ब्रेड क्रम्स में लपेटा। और अब गर्मा गर्म तेल जो होता है, एक बार तो हम उसे अच्छी तरह से गर्म करेंगे तेल को और फिर इसकी फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। एकदम से बहुत हॉट ऑयल में आप डाल देंगे तो बाहर से जल जाएँगे और अंदर से कच्चा कच्चा रह जाएगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए, ये फ्राई होना शुरू हो चुके हैं और इनका कलर भी बहुत प्यारा आ गया। और फ्रेंड्स, एक छोटी सी टिप मैं आपको दे रही हूँ। आपके घर में अगर कोई गेस्ट आ रहे हैं तो आपने फ्राई करके रख लिया और फिर जैसे ही वो आते हैं तो दोबारा तेल गरम करके आप गरम गरम तेल में इसे विद इन टू मिनट्स के लिए आप इन्हें फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, सुपर क्रिस्पी हो जाएँगे और खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। तो एक छोटी सी ट्रिक है जो मैं करती हूँ हमेशा। ये देखिए, मैं इसे खोल के दिखा रही हूँ आपको अंदर से। ये अंदर से बहुत चीज़ी हैं और बहुत अच्छे लगते हैं। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you for watching. Thank you so much.